दोस्तों आज हम लोग हमारे समिधान के आर्टिकल 38 के बारे में जानेंगे आर्टिकल 38 हमारा काफी important DPSP है इसलिए इसको ध्यान से समझना State to secure a social order for the promotion of welfare of the people आर्टिकल 38 हमारे स्टेट से कहता है कि कृपया करके ऐसे काम करिये जिससे की भारत की जनता का भाला हो सके फॉर एक्जामपल हमें नियाए दीजिए social justice, economic justice, political justice यानि किसी के साथ भेदभाव मत करिये हर एक वेक्ति को equal opportunities मिलनी चाहिए ताकि उसकी development हो सके अगर ऐसा होगा तो हमारा welfare हो रहा है and social order maintain हो रहा है अर्टिकल 38 में दोस्तों second provision है कि ये state की सिम्मेदारी है कि वो income and status में जितनी भी inequalities है हमारे देश के अंदर उसको minimize करे and eliminate करे यानि कम करके खतम करना है and ये वाला provision 1978 में add किये था by 44th constitutional amendment act and जैसे ही ये provision add किया income tax की चापे हमारे देश में बढ़ा दिये गए उमीद करता हूँ आपको वीडियो समझाई होगी and अगर समझाई तो इसको जादा से जादा शेयर करिए बहुत बहुत धन्यवाद